बिस्मिल्लाहिर्रह्मान रहीम अस्सलाम वालेकूम दोस्तों दोस्तों आज की हमारी वीडियो उन लोगों की लिए जिन लोगों की बाल गिर रहे है या जिन लोगों की बाल नशुनुमा नहीं कर रहे है तो दोस्तों आपने वीडियो फूरा देखना है भी इसको बिल्कुल skip नहीं करना है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छूटी सी रिक्विस्ट की जाती है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो फ्लीज इसको सबस्क्राइब करें वो बिल आइकान पर क्लिक करें तो चलो दोस्तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप सब लोगों को फता है कि आज कर ये मसला बहुत आम होता जा रहा है बहुत ज्यादा लोगों के बाल गिर रहे है तो इसके तो मेडिकली भी और फिसिकली भी और माहुलियात यालूदगी की वज़ा से भी इसके बहुत सी वजुहात होते हैं लेकिन इसके जो बैसिक वज़े है वो मेदे का खराब होना या मेदे में कोई इंफिक्शन हो तो इसके साथ इसका में रिलेशनशिप है दूसरा फानी का अगर किसी का फानी सही नहोँ फानी में गंदगी हो तो इस वज़े से ये भी इसके लिए खतरनाक है तो इस वज़े से ये बाल गरोथ नहीं कर रहे हैं और बाल गिर रहे हैं तो दोस्तो इसके लिए आपने ये करना है कि एक किसम का शामफू और एक आइल यानी तियल यह मिलता है जो वतीका के नाम से है वतीका के नाम से शीमपू होगा और उसके ओफर लिका होगा केक्टस, यानि केक्टस एक फ्लांट से जो फ्लांट गृूप है, उससे रिलेटिट है, तो आपने बिल्कुल सेम उसी चीज़ को लेना है, आप इसमें बहुत सी ब्रेंड़ आते है, बहुत से डिजेन होता है इसमें, तो आपने वही सेम तो आपको पता होगी इस पौदे को कहते है जो इस में आइल में भी शामिल है और इस शीमपू में भी शामिल है तो आपने इस शीमपू के लेना है इसके ओपर लिखा भी है किक्टस और यह शामपू है वतीका का दूसरी तरह आपने अब यह भी लेना है आइल यानि तेल आ इसी तरह का आपको मासानी से मारकिट से मिल जाएगा तो दोस्तों ये दूनों चीज ये तजरिबे से साबित हुआ है ये मुकमल शर्टियन इलाज है ये और फाल यानि बालों को गिरने का कांट्रोल करना और बालों को ग्रोथ देने के लिए ये काफी मुफीत है अब आते हैं इसके तरीका इस्तिमाल के तरफ तो दोस्तों इसमें ये तरीका इस्तिमाल रहे कि कि आपने रात के वक्त अपने बालों को शिम्पू के साथ दोना है और पिर इसको सूखा कर इस फर ये किक्टस वाला जो आईल है वती का ये आईल लगाना है सेम यही काम पिर सुबह जब उटके आपने दुबारा करना है सुबह भी आपने इस शिंपू के साथ अपने बालों को दोना है और पिर इसकी उफ़र ये आईल लगाना है कुछी दिनों बाद आपको मुकमल रिजल्ट मिल जाएका शर्तियन इलाज है इसका लेकिन बशर्तियों कोई एक टसका हो तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आगई तो इसको लाइक आप और शेयर करें शुक्रिया लाफ़िस